Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से इंपॉर्टेंट जो भी न्यूज़ रहती है UPSC प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए, और उसी एडिटोरियल के बेसिस पर हम Monday to Friday answer writing भी करते हैं, राइट। सबसे पहला हमारा एनालिसिस का पहला जो सेक्शन रहता है ओवरऑल न्यूज़पेपर को पढ़ लेना। देखिए यहाँ पर सुंदरबन के बारे में दिया गया है, सुंदरबन के बारे में जानेंगे, ठीक है। मैंग्रोव्स के फॉरेस्ट वहाँ पर पाए जाते हैं, उसका क्या रेलिवेंस है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी साइक्लोन यास के वजह से बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हुआ सुंदरबन फॉरेस्ट को, राइट। कोविड नाइन्टीन के एसेंशियल उसमें जीएसटी लगनी चाहिए या नहीं, जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर हैं वो अभी रिव्यू करने वाले हैं, स्टडी करेंगे। तो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर आज भी हम डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, कल भी हमने ये पढ़ा था, राइट। उसके बाद नेक्स्ट है चीफ सेक्रेटरी। देखिए मैं कहूँगा कि यार आईएएस, जो आईएएस होते हैं वो सबसे छोटी पोस्ट होती है जनरली, अगर आप नॉर्मली मानो, क्योंकि उसके बाद प्रमोट होके चीफ सेक्रेटरी हाईएस्ट ब्यूरोक्रेट, मतलब जो सबसे बड़ा पावर होता है, मतलब एक चीफ सेक्रेटरी के अंदर बहुत सारे आईएएस काम करते हैं, सोचो। तो अभी उनको ट्रांसफ़र <clears throat> कर दिया गया, तो इनके बारे में थोड़ा सा मैं बताऊंगा। पॉलिटी में बहुत ज़्यादा मुद्दा है, पॉलिटी में UPSC प्रीलिम्स में बहुत अच्छे से ये पूछा जाएगा, ये क्या होता है, इसके कौन से रूल्स होते हैं। अभी वैक्सीन प्रोडक्शन कितनी हो रही है उसके लिए कैग ऑडिट करेंगे, कैग के बारे में यहाँ पर जानेंगे, कैग क्या होते हैं। एक आदमी को येलो, ब्लैक और वाइट फंगस हुआ और उसके बाद उसकी डेथ हो गई, ठीक है। और उसके बाद साउथ चाइना सी, इसको देखेंगे यहाँ पर। चलिए ये आप बताइए ऑल ओवर इंडिया में कितने बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट हैं, ठीक है, वो आपको बताना है, उसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगा। नाउ विदाउट मूविंग फर्दर, आप अगर सोशल मीडिया से कट भी हैं तो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, बहुत सारे UPSC के स्टडी मटेरियल आपको मिल जाते हैं। उसमें से एक चैनल है at the rate P R publication, आप सर्च करेंगे तो आपको इस फ्री ग्रुप में मिल जाएगा। बहुत सारे जो डिटेल में जो रिसेंट के करंट होते हैं वो तो मैं आपको सेंड करता ही हूँ, जैसे सॉल्ट गागल, R T P C R method क्या है उसके बारे में आपको नोट्स भी मिल जाएंगे और पूरे लिंक भी मिल जाएगी, उस सब की पीडीएफ भी मिलती है। दूसरा, हम डेली के बेसिस पे एक आंसर राइटिंग यहाँ पर करते हैं और उसकी फ्री में जो हमारे पेड यूज़र आंसर राइटिंग करते हैं वो भी हम शेयर कर देते हैं, ठीक है। तो आप इस फ्री ग्रुप को ज्वाइन कर लें। बट आप चाहते हैं pr publication के गाइडेंस में रह के अपनी UPSC की प्रिपरेशन को आ, जारी रखें तो yearly plan ले सकते हैं। फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का एक साल के के नोट्स होंगे, आंसर राइटिंग होगी Monday to Friday, NCERT six to twelfth notes होगा, ठीक है। अगर आप UPSC डेडिकेटेड एस्पिरेंट हैं, एनसीईआरटी अभी रिवीजन चल रहा है आपका और टेस्ट सीरीज नहीं मिल रही है, तो सभी सब्जेक्ट चैप्टर वाइज टेस्ट हैं, डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ वीडियो कोर्स भी है।
सिक्सटीन प्लस वीडियोज़ हैं प्लस पीडीएफ हैं, तो कंबाइन ये तीनों कॉम्बो प्लान है नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के। लेना कैसे है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले न्यूज़ से। Ripples from Yaas and surging tides devastate the Sundarban. अब कुछ सालों से जो सुंदरबन है, जहाँ पर पाँच मिलियन से ज़्यादा लोग रहते हैं और लगातार साइक्लोन से हिट हो रहा है जो सुंदरबन फॉरेस्ट है। फानी आया था 2019 में, बुलबुल आया था 2019 नवंबर में, अम्फान आया था मई 2020 में और यास आ गया 2021 में। देखिए, अगर रिपीटेड नंबर ऑफ साइक्लोन किसी पर्टिकुलर एरिया में आते हैं और वो भी एक ऐसा एरिया जहां पर बायोडो-, बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा उभर के आती है, बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी का इंपॉर्टेंस है, इकोलॉजी बहुत अच्छी है, तो उसको लगातार साइक्लोन हिट कर रहा है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके चलते हुए कुछ स्टेप्स लेने चाहिए थे और इनकी इंटेंसिटी भी ऐसा नहीं होता कि बहुत कम होती है, 150 से लेके 160 किलोमीटर पर आवर, मतलब सीवियर साइक्लोनिक कैटेगरी में रखा गया है आईएमडी ने इन साइक्लोन को, ठीक है। और बहुत ज़्यादा देखिए, सबसे ज़्यादा तो यार डैमेज है, ये देख पाँच मिलियन लोग जब यहाँ पर रहेंगे तो इसे वल्नरेबिलिटी फैक्टर कहते हैं। कभी आपने डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ा होगा तो उसको वल्नरेबिलिटी फैक्टर कहते हैं कि कितने लोग, कितनी बिल्डिंगें डैमेज हुई, कितने लोग डैमेज हुए, उसे वल्नरेबिलिटी फैक्टर कहते हैं, राइट। और उसके बेसिस पे एक डिजास्टर को बहुत ज़्यादा इंटेंस माना जाता है जितना ज़्यादा वल्नरेबल पॉपुलेशन वहाँ पर होती है। उसके साथ साथ एक आइलैंड है, अगर कभी आपने बोला कि नेचुरल डिजास्टर का <clears throat> या क्लाइमेट चेंज का क्या इम्पैक्ट हो रहा है, जनरली अगर आप देखोगे घोरमारा एक आइलैंड है that has been sinking due to rising sea level where a few dozen houses and acres of land go under water every year. तो सोचो यहाँ पर घोरमारा एक आइलैंड है। अगर आप कभी भी ये देखें कि क्लाइमेट चेंज का आप एग्जांपल देना चाहें तो रिसेंट में जो चीज़ें न्यूज़ में रहती हैं वो ज़रूर, अ, मेंशन करें। तो UPSC मेंस का एक ये एग्जांपल है कि घोरमारा एक आइलैंड है, वो हर साल, हर साल कुछ कुछ जो फ्यू डजन ऑफ हाउसेज और एकर्स ऑफ लैंड पानी में डूब रहा है, सबमर्ज हो रहा है। किस वजह से? समुद्र का लेवल बढ़ रहा है। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप साइक्लोन कह सकते हैं, आप डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्लाइमेट चेंज कह सकते हैं, राइट। तो ये घोरमारा के बारे में जरूर जानना है। सुंदरबन का एक आइलैंड है, सागर आइलैंड, बिगेस्ट आइलैंड है सुंदरबन का, और and the site of famous Ganga Sagar Mela during the Makar Sankranti has also suffered damage, ठीक है, इस आइलैंड को भी सफ़र करना पड़ा। तो ये सिर्फ ऐसा नहीं होता कि अगर साइक्लोन आ गया तो सिर्फ एक ही, जैसे वेस्ट बंगाल या उड़ीसा कह रहे हैं तो लोगों को हिट नहीं कर रहा, फॉरेस्ट जहाँ इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी है वो भी, उसको भी हिट करता है ना। अब बात आती है सुंदरबन की, तो सुंदरबन को देख लेते हैं। इससे पहले भी देखो, इससे पहले मैं ये ट्राई करता हूँ कि जब भी सुंदरबन की न्यूज़ आए तो एक दो साल में जहाँ पर भी सुंदरबन आया होगा मैं उसको आपको एक्सट्रैक्ट करके निकाल देता हूँ, राइट। अब यहाँ पर क्या है देखिए, सुंदरबन में साइक्लोन अम्फान आया था तब की ये न्यूज़ है। की पॉइंट्स बहुत सिंपल सी बात है कि यार यहाँ पर एक मैंग्रोव फॉरेस्ट है, इकोसिस्टम बहुत अच्छा है, ओके। तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट सुंदरबन में है। और आपको पता है मैंग्रोव फॉरेस्ट के बारे में, अगर बहुत बड़ी टाइड्स भी आती हैं, साइक्लोन भी आता है, ठीक है, फ्लड भी आता है, तो सुन मैंग्रोव फॉरेस्ट उस फ्लड को रोकने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं, ठीक है। Now, uh, much of the area has long had the status of forest reserve, but conservation effort in India were stepped up with the creation of Sundarban Tiger Reserve in 1973. Sundarban को टाइगर रिजर्व भी बनाया गया था 1973 में, ताकि और ज़्यादा लीगली इसको कंजर्वेशन मिले, प्रोटेक्शन मिले, राइट। सुंदरबन नेशनल पार्क 1984 में एस्टेब्लिश हुआ। याद रखो, एक पर्टिकुलर एरिया नेशनल पार्क की तरह भी, टाइगर रिजर्व की तरह भी रिकॉग्नाइज किया जा सकता है, राइट। और इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट 1987 में बना दिया गया था। Sundarban designated as the biosphere reserve by UNESCO in 2001। तो इतने सारी चीज़ें सुंदरबन को मिली हैं, right. Sundarban wetland India was recognise as wetland international importance Ramsar convention के अंदर। तो जो छोटे-छोटे फैक्ट बता रहा हूँ, एक एक मार्क्स में आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सबसे टाइगर रिजर्व कब बना? 1973 में। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 1987 में। नेशनल पार्क का दर्जा 1984 में। बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा 2001 में। वेटलैंड का importance site under Ramsar convention 2019। Ramsar कहाँ की सिटी है ये आपको बताना है, ठीक है। इसमें जो वेटलैंड होते हैं ना उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, क्योंकि वेटलैंड में भी वही होता है। वेटलैंड में भी क्या होता है, लैंड जो होती है वेट होती है, जनरली वेट होती है। कहने का मतलब नॉर्मली तो वेटलैंड से आप टर्म से समझ जाओगे कि जो लैंड होती है उसमें जो है ह्यूमिड रहती है बहुत ज़्यादा और पानी भी रहता है। पर यहाँ पर इसकी खूबी क्या है वेटलैंड की, बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है, मतलब अलग-अलग स्पीसीज ना, प्लांट की स्पीसीज, बर्ड्स की स्पीसीज, एनिमल की स्पीसीज, छोटी-छोटी जो दूसरी स्पीसीज होती हैं बहुत उभर के आती हैं वहाँ पर, ठीक है, फल फूलती हैं, इसलिए उनको प्रोटेक्ट करना पड़ता है। अब आप कहोगे यार चलो ठीक है, उनको प्रोटेक्ट क्यों करना पड़ता है? मैं ये सिंपल से भाषा में आपको बताऊंगा कि यार आदमी बहुत ज़्यादा सेल्फिश रहता है, क्योंकि उसको पता है अगर एक भी, क्यों आईयूसीएन ने लिस्ट बनाई है इंडेंजर्ड, क्या हमें एनिमल्स से इतना प्यार है या प्लांट स्पीसीज से इतना प्यार है, हम प्लांट्स को काटने से क्यों रोकते हैं खुद के सेल्फनेस के बेसिस पे। अगर आप सबको पता है, अगर सिंपल सी बात है, जो फूड चेन होती है, एक भी फूड चेन ब्रेक हो जाती है तो ह्यूमन एक्सटेंट उससे हो सकता है। मतलब आप समझोगे कि अगर हम टाइगर को इसलिए बचाते हैं ताकि हम बच पाएँ, ठीक है, टाइगर को इसलिए नहीं बचाते कि बहुत कम पॉपुलेशन है। अगर टाइगर एक बार सब खत्म हो गए तो हम भी धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए ये सब चीज़ें रमसार कन्वेंशन वेटलैंड को इसलिए प्रोटेक्ट किया जाता है, राइट। सुंदरबन में globally threatened wild life species आपको देखने को मिल जाएंगी। वाटर मॉनिटर लिजार्ड है, गैंगेटिक डॉल्फिन है, ऑलिव रिडले टर्टल्स है, ठीक है। और सुंदरबन डेल्टा एक ओनली मैंग्रोव फॉरेस्ट है जहाँ पर world inhabited by tigers. For its preservation Discovery India और वर्ल्ड वाइड फंड ने पार्टनरशिप की थी वेस्ट बंगाल की सरकार से, लोकल कम्युनिटी से 2019 में, ठीक है। आप थोड़ा सा और ज़्यादा मैप दिखाऊंगा तो ये सुंदरबन ये देख लो थोड़ा सा, ओके। ये देखो ये छोटा सा दिख रहा है, ठीक है, बांग्लादेश, इंडिया, ये वेस्ट बंगाल के पास है सुंदरबन, इतने एरिया में फैला हुआ है। नाउ कल भी हमने देखा था कि फाइनेंस मिनिस्टर जो है निर्मला सीतारमन जी ने ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट किया और उनको बोला कि आप यार जो जैसे ऑक्सीजन कंसनट्रेटर हैं, R T P C R test के किट हैं, ड्रग्स हैं, वैक्सीन हैं, उन पे जीएसटी लगनी चाहिए या नहीं, ठीक है, और कहीं बाहर से आ रहा है इंपोर्ट उस पर टैक्स लगाएं या नहीं। तो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर जो हैं वो चेक करने वाले हैं to study relief for Covid essentials. और ये आठ जून को, ठीक है, आठ जून को हमें बता देंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं, पर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है पॉलिटिकली, इसको डिस्कस कर लेते हैं। नाउ ग्रुप ऑफ मिनिस्टर क्या होता है? एक तो होती है कैबिनेट कमेटी। कैबिनेट कमेटी मतलब मंत्री होते हैं जनरली, ठीक है, जैसे होम मिनिस्टर हो गए, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर हो गए। तो उसके साथ साथ कैबिनेट कमेटी के साथ साथ बहुत सारे ग्रुप ऑफ मिनिस्टर भी होते हैं जिसको अलग अलग टास्क के लिए बनाया जाता है। ये एक एडहॉक बॉडीज़ होती हैं, group of minister ad hoc bodies. Ad hoc मतलब होता है टेम्परेरी बॉडीज़, यानी कि उनको एक काम दिया जाएगा। जैसे इस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को काम दिया है कि आठ जून तक आप रिकमेंडेशन दो, स्टडी करो। अब आठ जून के बाद इन ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को एबोलिश कर दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा उनका काम, ठीक है। और ग्रुप ऑफ मिनिस्टर कैबिनेट के बिहाफ में डिसीजन लेते हैं, बट ये रिकमेंडेशन देते हैं जनरली, ठीक है। और अभी के बेसिस पर जब यूपीए गवर्नमेंट थी, इक्कीस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर हुआ करते थे, फिर नौ एम्पावर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर हैं, फिर सत्ताईस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर हुए यूपीए सेकंड गवर्नमेंट में। धीरे धीरे जब पीएम मोदी की सरकार आई, उन्होंने ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को अबोलिश कर दिया। बट टाइम टाइम पर अपनी नीड के, देखिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर इसलिए बनाए जाते हैं ताकि जो कैबिनेट कमेटी में एक तो एक्सपर्टीज़ की कमी होती है, दूसरा उनके पास बहुत ज़्यादा काम होता है, तो इतना ज़्यादा उनके पास टाइम नहीं होता, इसलिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को पर्टिकुलर टेम्परेरी काम के लिए वो बना देते हैं ताकि उनके बिहाफ में वो डिसीजन ले सकें, राइट। तो पीएम मोदी ने तो एबोलिश कर दिए थे ग्रुप ऑफ मिनिस्टर और इंपावर्ड ग्रुप ऑफ मिनिस्टर दो हज़ार चौदह के बाद से ही, ठीक है, धीरे धीरे कम करना शुरू किया, बट अभी भी धीरे धीरे कभी कभी जब ज़रूरत पड़ती है उसको अपॉइंट कर दिया जाता है, राइट। अब नाउ सबसे जो बड़ा मुद्दा आया है, withdraw transfer order of chief secretary Mamata tells centre. अब हुआ क्या, बहुत सिंपल सी भाषा में मैं आपको बताता हूँ। साइक्लोन यास आया था वेस्ट बंगाल में, बहुत सिंपल सरल भाषा में समझाता हूँ ताकि इतना स्टोरी को कॉम्प्लेक्स नहीं बताता हूँ और आपको नॉर्मली समझ में भी आ जाए, आपको इतना दिमाग खर्च ना करना पड़े। हुआ क्या, साइक्लोन यास आता है बाईस मई को, आईएमडी अपनी नोटिफिकेशन देती है कि आईएमडी साइक्लोन यास आने वाला है। बाईस मई को अंडमान सी में आएगा, फिर उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को हिट करेगा, और हिट किया वो, और बहुत तेज़ी से हिट किया cyclone. Very severe cyclonic condition में उसको रखा गया, कैटेगरी में रखा गया।
एक सौ साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आया। अब बहुत सारी चीज़ों को डैमेज किया। एक एक हज़ार करोड़ रुपए सेंटर ने तीन राज्यों को दे भी दिए, उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल। ठीक हो गया। अब बात यह आती है कि परसों चीफ सेक्रेटरी हैं वेस्ट बंगाल के अलपन बंदोपाध्याय, ठीक है, अल्पन अल्पन बंदोपाध्याय, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक मीटिंग रखी थी कि यार चलो ठीक है, स्टेट के बीच सीएम आएंगे, मिलेंगे, थोड़ा सा रिव्यू कर लेंगे। तो ममता बनर्जी को बुलाया और उनके साथ चीफ सेक्रेटरी, और चीफ सेक्रेटरी मान के चलो ऐसे मतलब आईएएस का टॉप लेवल, आप सोच रहे होगे कि इनिशियल में आईएएस सबसे बड़ी पोस्ट होती है ना, आईएएस तो काम करता है इन सब के नीचे, ठीक है, चीफ सेक्रेटरी के, हालांकि अपने आप में बहुत बड़ी पोस्ट है, बट अगर आईएएस के बाद अगर आप बहुत कम एज में बन जाते हैं, 25 साल, 26 साल, ठीक है, 28 साल, तो टाइम आने के बाद आप चीफ सेक्रेटरी लेवल तक जाते हैं। और चीफ सेक्रेटरी लेवल आप सोचो कि जितने भी प्रशासनिक, मतलब जो सो, आप कहोगे सुपरमैन है तो वो ब्यूरोक्रेट का सुपरमैन है, सोच लो, ठीक है। अगर किसी को भी मान लो कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर टॉप पे है ब्यूरोक्रेट, तो वो चीफ सेक्रेटरी है, ठीक है, उसके ही डिसीजन होते हैं पूरे आ, वो उसमें राज्य में, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखो तो अल्पन बंदोपाध्याय जी ममता बनर्जी के साथ गए और रिव्यू मीटिंग में आई थिंक 2-3 मिनट बैठे और फिर चले गए थे, ठीक है। और ममता बनर्जी आप सबको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट बीजेपी के साथ और वेस्ट बंगाल में कैसा रिलेशन है, और अभी तो राज्य में अलग सरकार है, सेंट्रल में अलग सरकार है, तो दोनों का और ज़्यादा टसल चलता रहता है, तो ठीक है चले गए। अब ममता बनर्जी ने एक स्टेटमेंट दिया कि ये तो हमें ह्यूमिलेट कर रहे हैं वगैरह वगैरह, बताया बाद में आने के बाद। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि ये तो हमसे मिलने ही नहीं आए, अच्छे से बैठे ही नहीं, और इन्होंने इमेज वो खींच दी जब ये चले गए थे, ठीक है। अब उसके मीटिंग के कुछ घंटे के बाद, ठीक है, यूनियन गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर पास किया कि जो वेस्ट बंगाल के चीफ सेक्रेटरी हैं उनका ट्रांसफ़र ऑर्डर, ठीक है। और इस पर ममता बनर्जी ने बोला कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यूनिलैटरल है, मतलब आप अपने फेस से ही आपने ये ट्रांसफ़र कर दिया। अब आपके माइंड में भी होगा सर क्या कहते हैं, बताइए फिर क्या प्रोसीजर है, ट्रांसफ़र करने का कोई प्रोसीजर होता होगा, ठीक है। चलो पहले मैंने आपको ये पूरा स्टोरी बता दिया कि कुछ घंटे चीफ मिनिस्टर जब मिल के आई रिव्यू मीटिंग में, तो उसे कुछ घंटे के बाद अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट, अब जो मैं सबसे बड़ी बात बताने वाला हूँ ये है वो अपॉइंट कमेटी ऑफ कैबिनेट जो आपसे UPSC प्रीलिम्स पॉलिटी आपसे पूछेगी, ठीक है, जो UPSC आपसे पूछेगी, ठीक है। और आगे ये भी बोला गया है कि जो ये ट्रांसफ़र किया गया है ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का जो फेडरलिज्म स्ट्रक्चर है उसका ब्लो अप करता है। फेडरलिज्म का मतलब क्या है? फेडरलिज्म का मतलब होता है कुछ ऐसे कि सेंटर के अपने कानून होंगे, राज्य के अपने कानून होंगे। ऐसा नहीं कि यार सेंटर के चीफ स्टेट के चीफ सेक्रेटरी हैं, सेंटर उनको ट्रांसफ़र करवा दे रहे हैं, ठीक है, वो भी यूनिलेटरल। तो उनका यही कहना है कि यार कॉन्स्टिट्यूशनल हमारा जो क्रम्बल हो जाएगा अगर इतना ज़्यादा पॉलिटिकल डोमिनेंस दिखाया तो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। अब बात ये आती है कि चलो इसके लिए कोई रूल बना है क्या? यस, देखिए जो ममता बनर्जी हैं उन्होंने बोला कि यार जो ये चीज़ें हैं साइक्लोन यास के चलते हुए प्राइम मिनिस्टर और दूसरे परमिशन लेने गए थे और ये सब चीज़ें मीटिंग हुई थी, ठीक है। बट बात ये आती है कि उनको हटाया कैसे गया या इनको अपॉइंट कैसे किया जाता है किसी एक चीफ सेक्रेटरी को, ठीक है। तो ये है appointment committee of the cabinet. अभी मैं पूरी ये बताऊंगा जो UPSC पॉलिटी में पूछा जाएगा, तो उसे बोलते हैं प्लेसमेंट ऑफ सर्विसेज, ठीक है। और ये लिखा गया है Indian administrative service cadre rules 1954 में कि अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट जो है अपॉइंट करेगी किसी चीफ सेक्रेटरी को, ठीक है। और एक चीज़ याद रखना, एसीसी को हेड कौन करता है ये पूछा जाएगा, प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर उसके दूसरे मेंबर होते हैं। उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। सिंपल सी बात है, आप भी आईएएस बन जाओगे तो आप भी एक बार चीफ सेक्रेटरी लेवल तक जाओगे, ठीक है। तो ठीक है, तो अब रूल क्या कहता है फिर? रूल बहुत सिंपल कहता है कि एक जो डिपार्टमेंट ऑफ पेंशन है, ठीक है, तो वो उसने एसीसी ने अप्रूव कर दिया उनका जो ट्रांसफ़र है, ठीक है, अंडर रूल्स 1954। बस अब UPSC प्रीलिम्स के लिए ये याद रखो, अगर चीफ सेक्रेटरी को हटाना है तो वो कौन से एसीसी काम करती है, अपॉइंटमेंट कैबिनेट कमेटी, और रूल्स आईएएस रूल्स 1954। बस दो चीज़ें आपको प्रीलिम्स के लिए याद रखनी है। और बट लीगली अभी के बात करूं तो वो क्या है, सेंटर के पास अल्टीमेट पावर है, क्योंकि 1964 में इसमें चेंज किया कि सेंटर जो है किसी को ट्रांसफ़र कर सकती है। बट लीगली क्या होता है कि सेंटर तो होल्ड करती है ultimate power, but there is also a custom that officer will not be deputed against his her own will. अगर ऑफिसर नहीं चाहता उसके विल के अगेंस्ट ये काम नहीं होना चाहिए। और दूसरा ये होता है कि जिस भी स्टेट गवर्नमेंट में वो अपॉइंटेड हैं उनसे पूछा जाना चाहिए। ममता बनर्जी से तो पूछा ही नहीं गया, ठीक है। Once the nomination is received their eligibility is scrutinized by panel. तो इस तरह से एसीसी उनको चीफ सेक्रेटरी को बनाती है, राइट, ओके। और उनको हटाने का काम भी एसीसी ही करती है 1954 के अंदर, बट वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट का भी कॉन्करेंस होना चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट से भी जो है पूछनी चाहिए, ओके, ठीक हो गया। तो मैं अब कैबिनेट कमेटी बता देता हूँ आपको। और दूसरा तभी बोला कि ये यूनिलैटरल है, मतलब यहाँ पर देखो इन केस ऑफ, देखो जो अगर किसी को भी देखो अगर कोई आईएएस बन चुका है फिर उसके बाद प्रमोशन होके होके वो चीफ सेक्रेटरी लेवल तक पहुंचने वाला है, तो the concurrence of state government concern with central government be deputed for service under central government और अनदर स्टेट गवर्नमेंट। मतलब स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों का ही कंकरेंस होता है। बट कभी-कभी ऐसा भी होता है ना, डिसएग्रीमेंट भी होता है। The matter shall be decided by the central government कभी एंड द स्टेट गवर्नमेंट और state government concern shall give effect to decision of central government. मतलब कहने का मतलब यार राज्य सरकार से भी आपको पूछना पड़ेगा, ठीक है। बट उन्नीस सौ उनहत्तर में तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पावर के बेसिस पर कर सकती है, बट कस्टम ये कहता है कि यार उस ऑफिसर के विल के अगेंस्ट आप उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अब बात ये आती है कि यार कैबिनेट कमेटी कितनी होती है। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी रिलीज की आठ कैबिनेट कमेटी की लिस्ट, दो नई, एक इन्वेस्टमेंट, एक दूसरी एम्प्लॉयमेंट और स्किल डेवलपमेंट की। हमें जो बात करनी है वो ये है अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट, क्योंकि यही तो अपॉइंट करती है जो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स होते हैं ना, उसके लिए कौन सी कमेटी होती है, यही। अब देखो बहुत सारी कमेटी है हमारी, appointment committee of cabinet, cabinet committee on accommodation, cabinet committee on economic affair. अगर पॉलिटी में लक्ष्मीकांत का ये चैप्टर आप स्किप कर रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, दो तीन मार्क्स का यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। तो सभी जो committee, all committee except cabinet committee on accommodation और पार्लियामेंट्री अफेयर, ये देखो एक ये वाली और ये वाली एकोमोडेशन, ये दोनों होम मिनिस्टर जो होते हैं वो चेयर करते हैं, बाकी सब प्राइम मिनिस्टर करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। आ, बस यही है कैबिनेट कमेटी का। Cabinet committee extra constitutional emergency होती है, वही यार कि एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा काम होता है कभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को, तो ये लोग होते हैं। In other words they are not mentioned in the constitution. ये चीज़ प्रीलिम्स के लिए याद रखना। क्या कैबिनेट कमेटी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है? नहीं। The rules business provided for their establishment, थोड़ा सा ये चीज़ याद रखना, they are not mentioned in the constitution. Prelims का सबसे बड़ा पॉइंट ये है। ना अब बात आती है, चिदम्बरम ने कहा कि कैग का ऑडिट होना वैक्सीन प्रोडक्शन में, वैक्सीन की शॉर्टेज भी हो रही है, प्रोडक्शन अच्छे से नहीं हो रहा, तो ये सब चीज़ें देखते हैं कि कितना खर्चा आ रहा है, कैसे हो रहा है, तो वो कंट्रोलर एंड ऑडिट जनरल करते हैं। तो भारत में इनकी पोस्ट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो कैग को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। कैग, कैग का फुल फॉर्म होता है controller audit general of India. Constitution ने इनको रखा है पार्ट फाइव में, यूनियन गवर्नमेंट के अंदर, यूनियन लिस्ट के अंदर। कैग मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन। ये हेड करते हैं ऑडिट और अकाउंट डिपार्टमेंट को, राइट। कैग ये हेड करते हैं, ओके। दूसरा, ये पब्लिक पर्स के गार्जियन हैं, control the entire financial system of country, चाहे सेंट्रल लेवल पर हो या स्टेट लेवल पर हो। अपॉइंटमेंट और टर्म क्या होता है, कैग प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, छः साल के लिए होते हैं और पैंसठ वर्ष के लिए जो भी पहला हुआ, ठीक है। कैग ऑडिट करते हैं receipts expenditure of all bodies, ठीक है। जनरली सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट में जितनी भी बॉडीज होती हैं, कितना पैसा खर्चा हुआ, ठीक है, उसको चेक करते हैं। Report, he submit his report relating to account of centre and state to president and governor. Centre की लिस्ट प्रेसिडेंट को देते हैं, स्टेट की लिस्ट गवर्नर को देते हैं, और उन वो लोग किसको देते हैं, फिर पार्लियामेंट को देते हैं, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब एक और चीज़, क्या हमारे जो कैग हैं वो ब्रिटेन के कैग से कैसे अलग हैं? अगर ब्रिटेन के कैग कैसे होते हैं कि अगर देखो हमारे यहाँ तो audit, controller audit and account, controller and auditor general of India, तो ये कंट्रोलर और ऑडिट, हमारे अभी कैग का काम सिर्फ ऑडिट का है कि मतलब पैसा खर्च हो गया तो सही हुआ या नहीं उसको चेक किया जाएगा। बट ब्रिटेन के कैग में हमारे कैग से डिफरेंस इसलिए है कि ब्रिटेन के कैग में अगर पार्लियामेंट को पैसा चाहिए होगा तो उनको सबसे पहले कैग की परमिशन लेनी पड़ेगी। भारत में ऐसा नहीं है कि पीएम मोदी या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अगले खर्चा चाहिए तो वो कैग से नहीं परमिशन मांगेंगे, वो खर्चा कर देंगे, उसके बाद जो खर्चा किया होगा उसकी हालांकि ऑडिट कौन करेगी, कैग। यही छोटा सा डिफरेंस है ब्रिटेन के कैग और इंडिया के कैग में। Man with yellow black and white fungus dies, और याद रखना ये तीनों ही येलो ब्लैक और वाइट फंगस जो फंगल डिजीजेज हैं, पर्सन टू पर्सन नहीं फैलती, ये चीज़ याद रखना। एनिमल टू पर्सन भी नहीं फैलती। डायरेक्टली जो एंटी फंगल मेडिसिन से ये सही हो जाएंगे, जैसे एम्फोटेरेसिन बी, ठीक है। इस पर पर्टिकुलर वीडियो मैंने बनाई हुई है, ये कैसे काम करते हैं। सीबीआई ने अरेस्ट किया है चार भोपाल एफसीआई स्टाफर को ब्राइबरी केस में, और टेरर कॉन्स्पिरेसी केस हुई है एनआईए। तो जल्दी जल्दी मैं रिवीजन करा देता हूँ आपका सीबीआई और एनआईए का। Now CBI central bureau of investigation, premier investigation S K Jaiswal अभी सीबीआई के नए डायरेक्टर बने हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल और पेंशन पब्लिक ग्रीवेंसेस के अंदर, ठीक है। और ये पूरा ऑफिस पीएमओ के अंदर आता है। कन्विक्शन रेट पैंसठ से सत्तर प्रतिशत है, मतलब सौ केसेज आए तो सत्तर केस सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन आता है डायरेक्टर सीबीआई के कैसे अपॉइंट होते हैं। नाइनटीन दो हज़ार चौदह तक सीबीआई के director Delhi special police establishment act के बेसिस पर होते थे अपॉइंट। फिर उसके बाद दो हज़ार चौदह में लोकपाल एक्ट आता है, वो एक कमेटी बनाते हैं और वो बोलते हैं कि सीबीआई के डायरेक्टर को ये कमेटी अपॉइंट करेगी। कमेटी को हेड करते हैं PM, other member leader of opposition या leader of single largest party, या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे या सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। एन वी रमन्ना जी अभी प्रेजेंट थे। सीबीआई के जो टेन्योर होता है दो साल का होता है। सीवीसी एक्ट दो हज़ार तीन में उनकी गाइडलाइन से लिखी गई है। एनआईए, जब मुंबई अटैक हुआ था दो हज़ार आठ का, तो एक ज़रूरत पड़ी थी कि यार सेंट्रल एजेंसी होनी चाहिए, क्योंकि यार इंटेलिजेंस फेलियर बहुत ज़्यादा देखने को मिला था। तो दो हज़ार मुंबई अटैक के बाद एनआईए को बना दिया गया और ये उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई कि भारत में यार सॉवरेनिटी, सिक्योरिटी, इंटीग्रिटी को कोई भी हार्म हो, एटॉमिक न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हो, फेक करेंसीज हो, काउंटर टेररिज्म हो, तो आप एनआईए चेक करेगी। तो टेररिज्म, साइबर टेररिज्म सब एनआईए के अंदर आता है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, ब्रांचेज हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची आपको देखने को मिल जाएंगी। दो हज़ार उन्नीस में एनआईए में एक सुधार किया गया और एनआईए को और ज़्यादा पावर दी गई कि आप बच्चों की खरीद फरोख्त भी देखो कि यार जहाँ ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है, कुछ ऐसे वेपन्स हैं जो बैन है फिर भी यूज़ किए जा रहे हैं, किसी के पास बॉम्ब है उसको भी आप चेक करो। एनआईए का एक स्पेशल कोर्ट होता है जिसको जज अपॉइंट जज प्रिजाइड करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको अपॉइंट करती है, ठीक है।
और एनआईए का याद रखना, फाइनल डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट लेती है अगर स्पेशल कोर्ट को कोई चैलेंज करे तो। फिलीपींस ने प्रोटेस्ट किया चाइना के अगेंस्ट कि आप साउथ चाइना में आपकी इलीगल प्रेजेंस है। बात यह आती है कि यार साउथ चाइना सी है कहाँ पर? साउथ चाइना सी बहुत सिंपल है, ठीक है, ये एक डिस्प्यूट है, टेरिटरी डिस्प्यूट है ओशियंस के बीच में, ठीक है, ओशियन का डिस्प्यूट है और चाइना अपना डोमिनेंस दिखाता है। अब साउथ चाइना सी में बहुत सारी कंट्री है, वो चाइना के नीचे ही है, ठीक है। चाइना, एक तो चाइना क्लेम करती है सबसे larger part South China Sea का, फिलीपींस करता है, कौन सा कितना पार्ट किसको करना है इसको ज़रूरत नहीं रखनी है, ठीक है। मलेशिया करता है, ब्रूनई करता है। तो ये साउथ चाइना सी में, और यूएन क्लॉज के अकॉर्डिंग साउथ चाइना सी में सभी का इक्वल जो है राइट रहेगा। सिर्फ फिलीपींस, चाइना अभी क्या कर रहा है, मलेशिया, ब्रुनई, फिलीपींस, इन सब के भी जो एरिया पे इलीगल प्रेजेंस दिखा रहा है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें तो सबसे पहला देखिए, ये बिल्कुल भी पढ़ना नहीं है, ये भी बिल्कुल नहीं पढ़ना, डार्क फिलामेंट ये बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, ठीक है। IIT Mandi researcher reveal SARS COVID nineteen protein structure, spike जो प्रोटीन है उसका स्ट्रक्चर है, बस कुछ नहीं पढ़ना। सिर्फ एक न्यूज़ काम की है, वो भी ये वेस्टर्न हिमालयाज़ में जो बर्ड स्पीसीज हैं हिमालय की, ठीक है, वो बहुत कम हो रही हैं। वुड पिकर, कटफोड़वा जिसे बोलते हैं ना वुड पिकर, तो आपको बताना आईयूसीएन लिस्ट में उसका क्या स्टेटस है। तो कटफोड़वा जो वेस्टर्न हिमालयाज़ में उसकी स्पीसीज कम हुई है, बट इसके चलते हुए एक मैं न्यूज़ आपको करवाऊंगा, ठीक है, आ, इसमें ये करवाऊंगा, एक तो नॉन नेटिव स्पीसीज यहाँ पर आ रही हैं इस जगह पर, नॉन नेटिव एलियन स्पीसीज जिसे आप कहते हो, ठीक है। आ, हाल में ये मैंने कराया भी था, पर यहाँ पर क्या होता है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इन इंडिया कितने हैं वो आपको पता होने चाहिए। टोटल चार हैं, टोटल कितने हैं, चार हैं। देखो चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हैं भारत में। पहला है western Ghat, these hills are present along with western edge of peninsular India, ठीक है, और पहला वेस्टर्न घाट से, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। Most of deciduous rain forest यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। फिर है हिमालयाज़ में, हिमालय रीजन में क्या होता है, Bhutan, north east India, southern central, eastern Nepal जो है कंप्लीट है। ये हिमालयाज़ वाला भी एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में इंक्लूड होता है। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट वो होती है जहाँ पर बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हैं। फिर है इंडो बर्मा रीजन वाला, जिसमें म्यांमार, चाइना, यूनान प्रोविंस ये सब इंक्लूड होता है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया भी। फिर है सुंदालैंड, साउथ ईस्ट एशिया के जैसे Thailand, Singapore, Indonesia, Brunei, Malaysia ये सब इंक्लूड रहते हैं। तो चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हैं भारत में, ये सब चीज़ याद रखना, ठीक है। फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में पूरे एक हफ्ते की जो न्यूज़ आती है वही आता है। सेंटर व्हाट्सएप का टसल चल रहा था, सीरो सर्वे जो है लर्निंग चल रहे हैं। सेंटर और व्हाट्सएप का टसल क्या चल रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट कह रही है व्हाट्सएप से कि आप ट्रेसेबिलिटी फीचर बताओ, किसी ने हाई किया हेलो किया वो हमें बताओ, पर व्हाट्सएप कह रहा है ये तो राइट टू प्राइवेसी के अगेंस्ट है, तो व्हाट्सएप हाई कोर्ट चले गया सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट, भारत सरकार के अगेंस्ट, कि आप ट्रेसेबिलिटी फीचर हमसे मांगोगे तो हम तो यही कहते हैं अपने यूजर से एंड टू एंड इंक्रिप्शन है, मैंने हाई भेजा अगले बंदे को हेलो, वो खुद भी नहीं पढ़ पाएगा व्हाट्सएप, ठीक है। तो इस पर पूरा बोला। वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि यार कभी कभी मॉब लिंचिंग वाले केसेस हो जाते हैं, फेक र्यूमर्स होते हैं, इसलिए हम ये आपसे डाटा मांगना चाहते हैं, ठीक है। तो ये पूरा है और ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये पूरा हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया आज का न्यूज़पेपर। नाउ अब आपके थोड़े से आंसर कर देते हैं। Sir I am UPSC, can you make video on complete exam syllabus pattern? तो हाँ इस पर बनाऊंगा जोत कौर, UPSC गाइडेंस में एक थोड़ा सा वीडियो देख लेना, उससे रिलेटेड है। हाई ईस्ट इंटरनेशनल, ठीक है। सर आपने अपने पेड यूजर को सिलेक्टिव चैप्टर भी बताते हैं ऑल? यस मिस्टर विनीत, ये सुपर फिफ्टी बैच का ये प्लान है, ठीक है, जिसमें मैंने पूरे सभी बुक्स का बताया है सेलेक्टिव क्या क्या पढ़ना है। Sir Laxmikanth book fulfil the needs of pre but not the main, so what to do. देखिए यार, अगर डेथ वाली ये देखोगे तो प्रीलिम्स तो होता ही है, मेंस के भी कुछ पॉइंट देखो। गवर्न देखो पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत इनफ है, प्रीलिम्स और मेंस। गवर्नेंस अलग पार्ट होता है, ठीक है, उसके लिए अलग से टॉपिक प्रिपेयर करने पड़ते हैं। पॉलिटी में आता है प्रेसिडेंट को कैसे अपॉइंट करने हैं, वो सब चीज़ मेंशन है, ठीक है। अगर आप देखोगे अच्छे से प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है, सही आंसर है बांग्लादेश, ठीक है। सर मैं 2019 में मेंस क्लियर करके इंटरव्यू में तीन मार्क्स से रह गया, कुछ अच्छा तरीका बताइए। मिस्टर प्रभात रंजन जी, आ, मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा, राइट। और अभी एक सीरीज चल ही रही है हमारी, इस पर सब मेंस क्लियर करना कैसे, इंटरव्यू कैसे क्लियर करना है, वो सब उस आईपीएस अभिषेक दुलर जी की मैं पूरी बुक का ही एक वीडियो बना रहा हूँ, तो आप उसको देखना ज़रूर। सर UPSC प्रीलिम्स और मेंस के सिलेबस, ठीक है, ये मैं आ, करवाता हूँ, ठीक है, ये मैं वीडियो बनाऊँगा। श्वेता सर 1905 में बंगाल डिवीजन, हाँ बहुत सारे रेफ्यूजी आए थे mister Vinay. Good morning, land boundary with seven. Sir cyclone of Bengal और अरेबियन सी से ही क्यों? प्रिया सिन्हा देखो साइक्लोन अगर आप देखोगे लो प्रेशर और लो प्रेशर और इंटेंसिफाई ओशियन से ही होते हैं ज़्यादा, लैंड में तो साइक्लोन नहीं बनेंगे, है ना। नेबरिंग कंट्रीज आर, ऐसा नहीं होगा जहाँ पर नदी नहीं है, जहाँ पर ओशियन नहीं है, साइक्लोन कैसे बनेगा वहाँ, है ना। Yes Jyoti Mehta sir GST act तो फर्स्ट जुलाई 2000 को आया था ना। यस, नहीं अभी जीएसटी में आ, सोनिया वो कर रहे हैं कि जीएसटी तो आ गया था, पर बात ये आती है कि जीएसटी के अंदर आना चाहिए या नहीं, मतलब कुछ होंगे ना प्रोडक्ट जिनको जीएसटी की स्लैब से हटाना चाहिए या नहीं, उस पर बात की जा रही है। आई थिंक यही आप पूछ रहे हो। Sir what is bonds? Bonds बहुत सिंपल होते हैं इशिता, कि आपने सपोज एक एसबीआई बॉन्ड जारी कर रहा तो आप बॉन्ड खरीदोगे, पाँच साल बाद आपको कुछ रिटर्न मिलेगा, मतलब सर्टिफिकेट हो गए जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो, एक तरह से म्यूचुअल फंड की तरह। सर मैं दो दिन से सफ़र कर रही हूँ, आपका टेलीग्राम pr publication सर्च कीजिए निशा, आपको मिल जाएगा। Sir O T T, O T T over the top, जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, जहाँ फ्री लाइव स्ट्रीमिंग होती है वो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स होते हैं।
Thank you all. आज का एंड कोड रखते हैं हम संडे फंडे। Thank you.